UN की रिपोर्ट ने भारत की बड़ाई मुसिबत तो साथ ही दी बड़ी खुसकबरी 2023 में UN आशी का 27 सदश्य बनेगा भारत भारत होगा वीटो का परमुख दाविदार नमस्कार प्लेनेट फोर्ट पर दोस्तों आपका स्वागत है दोस्तों हाली में UN की एक रिपोर्ट आई है इस रिपोर्ट के बाद बवाल फूट गया है दरसल दोस्तों UN की ओर से आई इस रिपोर्ट में भारत के लिए दो बड़ी खबरे निकल कर सामना आई है जिसमें एक पोजिटिव है तो दूसरी नेगेटिव भी है आपको बताएंगे कि आखिर negative क्यों है और positive क्यों है दोस्तों आपको मालूम है कि भारत UN के अंदर 17 सदश्य बनने के लिए हर कोसिस कर रहा है लेकिन चीन बार बार अडंगा डाल रहा है अगर भारत के पक्स में देशों की बात करें तो रूस, फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देश कहीं न कहीं भारत के साथ खड़े हैं लेकिन चीन लगातार अपने वीटो का इस्तमाल करके भारत को काबिल नहीं समझ रहा लेकिन दोस्तो अब भारत के लिए उसी यू एन से बड़ी खबर सामना आई है जिसने चीन की मुसिबत को बढ़ा दी है शाथी भारत अब चीन को पचाड का नंबर वन की पोजिशन पर आने वाला है और दोस्तो ये पोजिशन चीन पर इतनी भारी पढ़ने वाली है कि चीन के सारे पैंतरे फेलों जाएंगे तो ये जानेंगे कि आखिर भारत जो नंबर वन की पोजिशन हासिल करेगा वै उसको घातक साबित होगी या फिर फाइदे मन दरसल दोस्तो यू एन से एक रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक साल 2023 तक जनसंक्या के मामले के अंदर चीन को पचाड कर भारत नंबर वन की पोजिशन हासिल करेगा अब दोस्तो यू एन से जो ये बात आई है उसके बाद देश के अंदर योगी आदितिनात का बड़ा बयान भी आया जिसे अब एक मज़ब से जोड़कर देश के अंदर बहस छिड़ गई है लेकिन उसके साथ साथ दोस्तो अगर भारत की जनसंक्या बढ़ती है तो भारत के लिए कई खत्रे पेदा हो सकते है भारत को रोजगार के छेत्र में समश्या हो सकती है शिक्षा के छेत्र में या फिर चीजों की आपूर्ती के मामले में भारत को लड़ना पर सकता है मुस्किलों का सामना करना पर सकता है अगर भारत की जनसंक्या इसकदर लगातार बर्दी चली गई तो फिर अर्थ ववस्ता में तेजी लाने में भारत को दिक्कोतों का शामना करना पर सकता है दोस्तों जनसंक्या वर्दी के कई नुकसान है जिसके बारे में एक डिटेल वीडियो में बताये जाए तो भी नाकापी है लेकिन भारत को इस खबर के सासा जो खुस खबरी मिली है वै काबिले तारीप है और हमें गर्व महसूस कराएगी दरसल संयुक्त राष्ट के एक पर्मुक अदिकारी ने कहा है कि चीन को अगले साल तक पचाड कर विश्वे का सरवादी के जन्शंक्या वाला देश से बन जाने पर शंयुक्त राष्ट सुरुक्षा परिस्द की स्ताइश सदशियता के लिए भारत का दावा और मजबूत हो जाएगा और 2023 में भारत इस दावे के तहट स्ताइश सदशिय भी बन सकता है अब दोस्तों आपको डिटेल में जानकारी देंगे कि आखिर रिपोर्ट में और क्या कुछ कहा गया है और आपके अंदर जो भी सवाल पेदा हो रहे हैं कि आखिर भारत को वीटो क्यों मिलेगा क्यों भारत इस्ताइश सदशिय बनने वाला है आखिर किसने ये बात बोली है ये तमाम जानकारी आपको देंगे ताकि आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाए और आखिर भारत के लिए ये पोजिटिव क्यों खबर है ये भी आपको जानने को मिल जाएगी इस खबर का नेगिटिव पहलू तो आपने जान लिया कि जंशिंक्या विद्धी की वज़े से भारत को कई नुक्सान हो सकते हैं लेकिन विश्व पठल पर इस खबर के बाद भारत की जो धाक जमने वाली है उसे कई देशों की मुसीबत बढ़ने वाली है अगर भारत सुरुक्षा परिशद का इस्ताईर सदर्शे बन जाता है तो पाकिस्तान से निपटने के लिए भारत के पास परियाप्त सबूत होंगे चीन से भारत को छुटकारा मिल सकता है, चीन के आतंक से भारत दुनिया को बचा सकता है, भारत के पास वो ताकत होगी जिससे चीन से लड़ा जा सके दोस्तों, The World Population Prospectus 2022 की सुमवार की जारी रिपोर्ट में आंकलन किया गया है कि 2023 में भारत चीन को पीछे छोड़ विश्व का सरवादिक जनसंक्या वाला देश से बनने वाला है 2022 में भारत की जनसंक्या 1.41 अरब आंकी गई है, जबकि चीन की 1.42 अरब Population Division of the UN Department of Economic and Social Affairs DESA के डाइर जान विलमोत ने सुमवार को कहा कि भारत अब तक सुरुक्षा परिशद की स्ताई सदशियता का तो दावा करता था लेकिन विश्व की सबसे अधिक आबादी वाला देश बन जाने पर निश्चित रूप से उसका दावा और मजबूत होगा इलमत ने या बाद पेज कॉनफरेंस के दुरान दोस्तो जन्शिंग्या रिपोर्ट के असर पर पूछे गए सवाल पर कही उन्होंने भारत की प्रसंसा करतेवे लंबे शमे तक चलने वाली अर्थ ववस्ता बताया है इसके साथ ही कहा कि उसने 72 ढंग से जनम दर में कमी लाई है अमेरिका, ब्रिटैन, फ्रांस, रूश और चीन सुरुक्षा परिस्द के 5 इस्ताई सदशिय हैं दोस्तो इनके अलाबा सुरुक्षा परिस्द में 10 इस्ताई सदशिय होते हैं इन इस्ताई सदशियों का चैन चेतरी आदार पर किया जाता है अफ्रीका और एसियाई देशों से 5 पूर्वी यूरोपिय देशों से 1 लेटिन अमेरिका और करेबियाई देशों से 2 और पर्शिमी यूरोपिय और अन्य दो देशों का चैन किया जाता है लेकिन दोस्तो अब जिस परकार से यू एन ने ये जो दावा किया है कि भारत जन्शंक्या विदी की वज़े से वीटो का हगदार बनने वाला है क्या वाकाई भारत सुर्क्षा परिशत का इस्ताईश अदिशिय बन पाएगा इसके लिए हमें इंतजार रहेगा आलांगी भारत वीटो को पाने के लिए हर वैकोसिस करता रहता है दोस्तो भारत एक सांतिफिय देश है जो की एह हिंशा में बिलीव करता है और एक बहुत बड़ा देश है जिसकी जन्शंक्या काफी ज़्यादा बड़ी है लेकिन भारत में जन्शंक्या वर्दी के साथ साथ जिस परकार से अर्थ वबस्ता को मैंटेन किया जा रहा है वेकाबिले तारीथ है दोस्तों भारत मदद हर जरुरतमन देश की भी करता है जिसमें चाहे अपरीका के गरीब देश हो या फिर कोरोना के टाइम भारत की मदद हो या फिर संकट ग्रश्ट अफगानिस्तान और सिरलंका जैसे देशों की मदद ऐसे कई उधारण है जिनका बखान हम कर सकते हैं ऐसे मैं दोस्तों क्या कहना है आपका अगर भारत को वीटो मिल जाएगी तो फिर चीन के लिए कितनी मुसीबत बढ़ने वाली है इस पर अपनी टिपणी जरूर कीजिएगा धनी बाद